नमस्कार दोस्तों, great to India YouTube channel में आपका स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो दोस्तों, आज का अपना सेशन इवोल्यूशन ऑफ कंप्यूटर, तो कंप्यूटर से related very important MCQ series. तो चलो दोस्तों, सेशन को स्टार्ट करते हैं। कुछ क्लास अभी रेगुलर नहीं हो पा रही है, तो मैं अब कंटिन्यू क्लास लेने की कोशिश करूंगा, थोड़ी तबीयत ठीक हो गई है। तो चलो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं सेशन को। और सबसे पहला क्वेश्चन आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है, त्रुटि मुक्त गणना करने की क्षमता को कंप्यूटर गुण को दर्शाती है। तो यहाँ पे तो कंप्यूटर, कंप्यूटर जो है किस गुण को दर्शाती है, तो यहाँ पे ध्यान रखना एक्यूरेट जो होता है, मतलब तो क्षमता जो होती है वो क्या होती है, सटीकता। सही आंसर यहाँ पे क्या रहेगा, सी, जिसे हम कहते हैं यहाँ पे एक्यूरेट। ध्यान रखना यहाँ पे ये। और एक क्वेश्चन अपना यहाँ पे जो बनता है, जो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, तो जो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, जैसे त्रुटि युक्त, जैसे गिगो, गिगो की फुल फॉर्म जो है ध्यान रखना है garbage in, garbage in garbage out. कई बार एग्जाम में पूछी गई फुल फॉर्म है, ध्यान रखें दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट। बिना किसी थकान या त्रुटि के लगातार काम करने वाला कंप्यूटर की विशेषताओं को दर्शाता है। तो सर दोस्तों देखिए, बताइए क्वेश्चन सेकंड, बिना किसी थकान या त्रुटि के लगातार काम करना कंप्यूटर की विशेषताओं को दर्शाता है। तो ये जो कंप्यूटर की जो विशेषताओं को जो दर्शाता है, ये दर्शाता है यहाँ पे डिलीजेंसी। यहाँ पे ध्यान रखना उद्यमशीलता। सही आंसर रहेगा यहाँ पे बी आंसर यहाँ पे राइट रहेगा। जैसे लगातार बिना थके जो कार्य करता है, जैसे मजदूर होता है, तो वो जो होता है क्या होता है, उद्यमशीलता होता है, जिसे हम कहते हैं डिलीजेंसी। ओके, और सटीक जो होता है अपने कार्य को जो स्पीड एंड एक्यूरेसी के साथ करता है, जिसे हम एफिशिएंसी या एक्यूरेट कहते हैं। तो यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा दोस्तों, बी आंसर। याद रखें ये बहुत ही एग्जाम में पूछा गया सवाल है, नॉर्मल क्वेश्चन के तौर पे। बताइए, विभिन्न समस्याओं को हल करने का एक लचीलापन कंप्यूटर की विशेषताओं को दर्शाता है। तो यहाँ पे लचीलापन जो कंप्यूटर की विशेषताओं को जो दर्शाता है, तो वो कौन सी विशेषता होती है, वो होती है बहुविज्ञता। सही आंसर यहाँ पे क्या रहेगा दोस्तों, बी आंसर रहेगा, जिसे हम कहते हैं वर्सटिलिटी। ध्यान रखें दोस्तों, वर्सटिलिटी। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे बी आंसर यहाँ पे इसका राइट होगा। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सीपीयू के प्रमुख घटकों को दर्शाता है? यहाँ पे ध्यान रखें तो सीपीयू के जो प्रमुख जो घटक होते हैं वो आपको यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे जो सीपीयू के जो प्रमुख घटक कौन-कौन से होते हैं दोस्तों, एक होता है एएलयू, एक होता है यहाँ पे सीयू और एक होता है रजिस्टर। ये सीपीयू के प्रमुख घटक होता है। यहाँ पे ये वेरी इंपॉर्टेंट रहता है, यहाँ पे ध्यान रखना है आपको क्या क्या, एएलयू, सीयू और रजिस्टर। तो हम यहाँ पे जैसे देखा जाए तो यहाँ पे प्रमुख घटक के अंदर आपको जैसे मेन मेमोरी, तो मेन मेमोरी जो होती है, मेन मेमोरी में से जो डेटा को क्या किया जाता है, इनपुट भी किया जाता है।
मेन मेमोरी के बारे में यहाँ पे एक पॉइंट याद रखें, मेन मेमोरी से वापस क्या आता है, यहाँ पे आउटपुट आता है। तो आउटपुट डिवाइस और इनपुट डिवाइस के बारे में ये सेशन ध्यान रखें आप, वेरी इंपॉर्टेंट रहता है। और यहाँ पे ए एल यू और रजिस्टर, रजिस्टर के बारे में ध्यान रखें। फास्टेस्ट मेमोरी, फास्टेस्ट जो मेमोरी होती है वो कौन सी होती है, सबसे तेज मेमोरी जो होती है सबसे पहली कौन सी आएगी, रजिस्टर जो होती है सबसे फास्ट होती है। उसके बाद आपको ध्यान रखना है कैश मेमोरी, ये इस दो मेमोरी के बारे में ध्यान रखें, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों। नेक्स्ट, एक ऐसा डिवाइस जो कंप्यूटर को कनेक्टेड होता है लेकिन कोर कंप्यूटर आर्किटेक्चर का भाग नहीं है और क्या कहलाता है? तो ये जो कहलाता है जो कोर कंप्यूटर, तो उसे हम क्या कहते हैं, पेरिफेरल डिवाइस कहते हैं। दोस्तों क्या कहते हैं उसे, पेरिफेरल डिवाइस कहते हैं। सही आंसर यहाँ पे सी रहेगा दोस्तों। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखें, तो कंप्यूटर से कनेक्टेड एक आपको यहाँ पे डिवाइस के बारे में ध्यान रखना है, मदरबोर्ड के बारे में। मदरबोर्ड, मदरबोर्ड क्या होता है यहाँ पे ध्यान रखें, all part, all part computer के जितने भी पार्ट्स होते हैं, ऑल पार्ट जो कनेक्टेड होते हैं, कनेक्टेड विद किसके साथ कनेक्ट होते हैं, कंप्यूटर के जितने भी पार्ट्स होते हैं वो सारे कनेक्ट किससे होते हैं, मदरबोर्ड से। और मदरबोर्ड के जस्ट ऊपर क्या होता है, आपको यहाँ पे ध्यान रखना है सीपीयू। एक दर्श दिखता है कि कैसे परिचालन विशेषताओं को एक साथ जोड़ा जाता है और कंप्यूटर को साकार करने में योगदान देता है। तो यहाँ पे क्या पूछा है, तो यहाँ पे कंप्यूटर को साकार करने में जो योगदान देता है उसे हम क्या कहते हैं, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। सही आंसर यहाँ पे डी रहेगा दोस्तों। बताइए सेवन का आंसर बताइए। सातवां क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट, एक कंप्यूटर सिस्टम की वैचारिक डिजाइन, यहाँ पे देखो क्वेश्चन चेंजेस है, वैचारिक डिजाइन और मौलिक परिचालन संरचना है। तो ये जो होती है परिसंरचना, तो ये जो होती है वो होता है कंप्यूटर आर्किटेक्चर, जिसे हम डिजाइन जो किया जाता है वो कौन सा होता है, कंप्यूटर आर्किटेक्चर। यहाँ पे ध्यान रखना, तो यहाँ पे सही आंसर आएगा यहाँ पे डी। और हम जैसा कहें तो यहाँ पे यदि आपको यहाँ पे डिजाइन के बारे में हो और ऑर्गेनाइजेशन जो होता है और ये होता है अप्लाई, मतलब किसी प्रोग्राम या कोई भी होता है उसको अप्लाई करने के लिए जो होता है वो ऑर्गेनाइजेशन होता है, और डिजाइन जो होता है वो होता है architecture. Next eight number question, BIOS का पूरा नाम क्या है? बायोस का पूरा नाम है basic input output system, basic input output system. तो यहाँ पे सही आंसर रहेगा बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, या दो सिस्टम आगे सही आंसर यहाँ पे रहेगा सी दोस्तों। नेक्स्ट नाइन नंबर क्वेश्चन बताइए, नाइन नंबर क्वेश्चन का आंसर दीजिए दोस्तों। तो यहाँ पे पूछा है कंप्यूटर चिप्स के निर्माण के किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे कंप्यूटर में जो चिप का जो प्रयोग किया जाता है वो किया जाता है सेमीकंडक्टर का। सही आंसर यहाँ पे डी।
निम्नलिखित में से कौन सी चौथी पीढ़ी की प्रोग्रामिंग भाषा, तो फोर्थ पीढ़ी में जो कंप्यूटर की जो पीढ़ी है उसमें जो प्रोग्रामिंग भाषा जो यूज होती थी वो थी एसक्यूएल। कौन सी थी? एसक्यूएल। एसक्यूएल की ध्यान रखें full form structure query language. सही आंसर आएगा यहाँ पे दोस्तों सी। ये एग्जाम में यूपीएससी का जो एग्जाम हुआ था, यूपीपीसीएल एपीएस एग्जाम हुआ था, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। डैश अपूर्ण तिथियों का प्रतिनिधित्व करता है और सार्थक आंकड़ों का प्रतिनिधित्व करता है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन दे रखे हैं, अब कौन सा किस्म आएगा वो यहाँ पे ध्यान रखना। तो डेटा जो होता है, डेटा जो होता है अपूर्ण तिथियों का प्रतिनिधित्व करता है और फिर क्या करता है डेटा इंफॉर्मेशन में, किसमें? डेटा इंफॉर्मेशन में सार्थक आंकड़ों का प्रतिनिधित्व करता है। तो सही आंसर यहाँ पे क्या रहेगा दोस्तों? इसका सही आंसर आएगा डी ऑप्शन। कंप्यूटर में है एक शब्द का आकार होता है, तो एक शब्द का जो आकार होता है ध्यान रखें, वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है, एक कंप्यूटर में निश्चित है लेकिन विभिन्न कंप्यूटर के बीच भिन्न होता है। तो सही आंसर आएगा यहाँ पे डी आंसर। बताइए निम्न में से कौन सी सीपीयू को आंतरिक भंडारण प्रदान करता है? आंतरिक जो भंडारण जो प्रदान करता है तो वो कौन सा है यहाँ पे? तो वो होता है यहाँ पे रजिस्टर। कौन सा होगा? रजिस्टर। इनपुट, आउटपुट, प्रोसेसिंग और स्टोरेज की प्रक्रिया को जिस यूनिट में देख रेख में किया जाता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है कंट्रोल यूनिट। तो कंट्रोल यूनिट क्या करता है? कोई भी हार्डवेयर, ध्यान रखें, control unit hardware plus software इन दोनों को कंट्रोल करने का काम करता है। जैसे हार्डवेयर के अंतर्गत अपने तीन कैटेगरी आती है, जैसे एक तो आपको ध्यान रखना है इनपुट डिवाइस, एक ध्यान रखना है आउटपुट डिवाइस और एक होता है सीपीयू। तो ये जो होता है कंट्रोल यूनिट के माध्यम से कंट्रोल किया जाता है, जो सिस्टम में देख रेख में किया जाता है, उसे कहा जाता है control unit. Arithmetical logic unit plus minus multiply calculation के लिए। नेक्स्ट फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन बताइए, एक माइक्रो प्रोसेसर की घड़ी आवृत्ति में मापी जाती है। तो ये जो घड़ी जो मापी जाती है ये मापी जाती है मेगा हर्ट्ज में। सही आंसर यहाँ पे सी ऑप्शन राइट रहेगा। तो दोस्तों ये टॉप फिफ्टी, टॉप पंद्रह क्वेश्चन हमने अभी किए। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। तो आज के लिए हम क्लास यहीं एंड करते हैं दोस्तों। Thank you.